बैस्विक महामाई करोना के खिलाब जब पुरा देश आधने प्रधानमंतरी मोधीजी के नित्रितों में मुझबूती से लड़ाई लड़ा है और लाखों की संख्या में करोना वारियर जनता की सेवा में और उनकी सुरक्सा में लगे हुए हैं ऐसे समय में करोना वारियर्स पर हमला हूँ इस सीदे सीदे विवस्था को चनौती देने जैसी स्थिती है और इसको किसी भी स्थिती में स्विकार नहीं किया जा सकता मैंने पहले भी कहा था कि उत्तर प्रदेश में हमारे सभी स्वास्ते कर्मी सुरक्षा कर्मी सभी स्वच्छता कर्मी और इसके साथ ही बड़े पैमाने पर प्रदेश के अंदर अलग अलग संस्थाओं के संगठनों के द्वारा हमारी सरकारी मसिंडरी के द्वारा सेवा के बड़े कारिक्रम को आगे बढ़ाया जा रहा है प्रदेश को करोना से मुक्त करने के लिए उसके चेन को तोड़ने के लिए टेस्टिंग और सेंपल कलेक्सन के लिए ब्रहत पैमाने पर कारियोजना बना करके कारवाई की जा रही है ऐसे समय में कुछ लोग कौरोना केरियर का काम कर रहे हैं सुरक्सा कर्मियों पर, मेडिकल की टीम पर, सचचता कर्मियों पर हमला कर रहे हैं एक अच्छम में अपराद है और इस प्रकार के गिर्थे को कतई ब्रदास्त नहीं किया जा सकता इसी को दृष्टिकत रखते भे, हम लोगों ने उत्तरप्रदेश में एपडिमिक एक्ट में ब्यापक संसोधन करने की एक कारवाई को आगे बढ़ाया है और इसके तहट अब तक इसमें भारत सरकार ने जो अपना अभी हाली में एपडिमिक एक्ट में संसोधन किया है एपडिमिक एक्ट 1897 में उसके तहट भारत सरकार ने मेडिकल के करमियों पर किसी प्रकार का हमला या उनके साथ दुरुभिवार इसके लिए जो सजा और जुर्माने का प्रावधन किया है हम लोगों ने स्टेट में वहत लागों किया ही है इसके साथ ही सुरक्सा कर्मियों पर सच्छता कर्मियों पर और करोना वारियर्स पर या करोना योद्धाओं पर अगर कोई भी व्यक्ति हमला करता है तो उसे साथ साथ तक की सजा और पांच लाग तक रुपे तक का जुरवाना ये करने का हम इस संसोधन के मात्यम से इस संसोधन के मात्यम से इस कारवाई को हम आगे बढ़ाने जा रहे हैं आज भी कानपूर में कुछ लोगों ने तुछ साहस किया है और मैं पुलिस के अधिकारियों को सपस्ट कर देना चाहता हूँ कि जो लोग भी पुलिस कर्मियों पर और मेडिकल की टीम पर हमला किये हैं बढ़ा हुआं समको धूलने का लिए इन सब के खिलाब सक्त कारवाई नखे वर्ड इजास्टर, मैनिजमेंड अक्ट और एपडेमिक एक्ट के अंतरकत इनके खिलाब कारवाई होनी चाहिए स्विकार नहीं किया जा सकता है कि जब जान पर जान को हतेली पे रखकर एक बड़ी टीम, मेडिकल की टीम, सुरक्सा की टीम, सुच्छता करवियों की टीम, डॉरिस्टेप डिलिबरी से जुड़ी भी टीम, सेनिटाइजन से जुड़ी भी टीम, युद दस्तर पर 23 करोड ज और कारवाई करने में किसी प्रकार कर संकुच न करें, इसके लिए स्पष्ट आदेश दे गये हैं, जो भी दोसी होगा, उन सब के खलाव बहुत सकत कारवाई करेंगे और इन्हें एपडेमिक एक्ट के साथ साथ, डिजास्टर मैनिस्मेंट एक्ट के अंतरकत, आईपी सी की सुसंगत भाराओं के इंतर गद्वी निरूत करने के साथ साथ, गैंगेस्टर और इन्हेसे की कारवाई में भी इनके खलाव हम बहुत सक्त कारवाई करेंगे.